हेलो दोस्तों, पावर ऑफ books पे आने के लिए धन्यवाद। आज thesecret यानी lowofattraction को रियल लाइफ में अप्लाई करना सीखेंगे। इससे पहले अगर आपने इसका पहला पार्ट नहीं देखा है तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप पहले उसे जरूर देखें, नहीं तो ये आपको समझ में नहीं आने वाली है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम सब अपनी लाइफ में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं, हम ज़्यादा से ज़्यादा पैसा चाहते हैं। हमारा पूरा फोकस इसकी कमी पर रहता है, यानी कि हमारे पास पैसों की कमी है। ऑथर कहती हैं इसके बदले हमारा ध्यान वेल्थ पे होना चाहिए। आप यहाँ पर thesecret का प्रिंसिपल अप्लाई करके देख सकते हैं। जब आप इमेजिन करते हो कि आपके पास ज़रूरत से ज़्यादा मनी है और आप इस पे बिलीव करते हो, तब आपके लाइफ में मनी सोर्स शुरू होने लगता है। हम सबको ये बात बचपन में सिखा दी जाती है, ज़्यादा अमीर बनने के लिए हार्ड वर्क करना होगा, और इसलिए हम सबके मन में ये डाउट आता है कि कैसे सिर्फ थिंकिंग से यानी सोचने से हम अमीर बन सकते हैं। लेकिन ये पता लगाना आपका काम नहीं है कि आप अमीर कैसे बनेंगे। आपको बस क्रिएटिव प्रोसेस अप्लाई करना है। आपकी जॉब है मांगना, यानी कि आस्क, बिलीव करना कि वो आपको मिल चुकी है और उसके मिलने के बाद हैप्पी फील करना, और इसके अलावा बाकी सब कुछ यूनिवर्स पे छोड़ दीजिए। मनी के बारे में अच्छा फील करने का सबसे अच्छा मेथड है डोनेशन, यानी कि दान देना। क्योंकि जब आप कोई भी चीज़ डोनेट करते हो आपको ये फील होता है कि वो चीज़ आपके पास ज़रूरत से ज़्यादा है, और यही फीलिंग तो आपको चाहिए कि आपके पास ज़रूरत से ज़्यादा पैसा है या फिर कोई भी चीज़ है। जब आप किसी भी तरह के रिलेशनशिप को पाना चाहते हो तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि आपके थॉट्स, आपके वर्ड्स, आपके एक्शन और आपकी सराउंडिंग किसी भी तरह से इस बात को कंट्राडिक्ट नहीं करना चाहिए। जैसे कि अगर आप लाइफ पार्टनर चाहते हो तो आपको अपने एक्शन में शामिल करना होगा। जैसे कि आप अपने बेड के सेंटर में नहीं बल्कि साइड पर सो सकते हैं। लेकिन किसी भी रिलेशन में जाने के लिए पहले आपको खुद पर ध्यान रखना आना चाहिए, तभी आप दूसरों का केयर कर पाएंगे। जो चीज़ आपके लिए कम पड़ रही है वो आप दूसरों को कैसे दे पाएंगे, चाहे वो रिस्पेक्ट हो या लव। इसलिए पहले खुद को रिस्पेक्ट करना सीखिए, खुद से प्यार करना सीखिए। जब आप अपनी अच्छी क्वालिटीज़ पर फोकस करना सीखते हैं तब आप lowofattraction को अपनी और ज़्यादा क्वालिटीज़ आपके सामने लाता है जो शायद आप भी नहीं जानते थे। अपने रिलेशनशिप को मजबूत बनाने के लिए आपको दूसरों की अच्छी बातों पे ध्यान देना चाहिए, क्योंकि lowofattraction हर वक्त काम करता है। आपने प्लेसबो इफेक्ट के बारे में जरूर सुना होगा, और हेल्थ के केस में ये lowofattraction यानी Secret का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। जब एक पेशेंट ये बिलीव करता है कि कोई भी टैबलेट से वो ठीक हो जाएगा, तब वो सच में ठीक हो जाता है। इसलिए हमें एक परफेक्ट हेल्थ पे फोकस करना चाहिए और अपने अंदर पॉजिटिव थॉट बढ़ाने के लिए हम लाफ्टर का सहारा लेना चाहिए। कोई भी बीमारी, कोई भी डिसीज हमारे थॉट्स में ही होती है। इसे हम जितना ज़्यादा टेंशन लेंगे, ये हमें उतना ही फील होगी। जैसे कि अगर आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही है तो इसके बारे में बात मत कीजिए, क्योंकि इलनेस के बारे में लोगों से बात करते हैं या उनकी बात सुनते हैं तो आप इलनेस में और ज़्यादा एनर्जी ऐड कर रहे हैं, मतलब आप इसे और बढ़ा रहे हैं। इसके बदले आप टॉपिक को बदल कर अच्छी चीज़ों के बारे में बात कीजिए, जिससे आपको पॉजिटिव एनर्जी मिले। अगर आपको अपनी लाइफ में कोई चीज़ हटानी है तो आपको सिर्फ अपना फोकस हटाना चाहिए, क्योंकि जब आप कोई चीज़ ख़त्म करने के फोकस करते हो तो वो चीज़ आपको और भी ज़्यादा अट्रैक्ट करती है। इसके बजाय आपको अपने थॉट्स और फीलिंग के हेल्प से अपने फोकस पे अच्छी चीज़ों पे लगाना चाहिए। आप नेगेटिव चीज़ों पे फोकस करके आप इस दुनिया की कोई भी हेल्प नहीं कर सकते, और अगर आप ऐसा करेंगे आप इस दुनिया में ही नहीं बल्कि लाइफ में नेगेटिव एनर्जी को अट्रैक्ट करेंगे। मदर टेरेसा की बात करें तो वो एक एंटी वर्ल्ड रैली में जाने की जगह वो एक पीस रैली में जाना पसंद करते थे, क्योंकि उन्हें thesecret के बारे में पता था। इस दुनिया को बेहतर बनाने के लिए इस दुनिया में मौजूद चीज़ों की पढ़ाई करना सीखिए, और ऐसा करने से आप नेगेटिविटी कम करने में हेल्पफुल होंगे। ऑथर कहती हैं, प्रेसिंग और ब्लेसिंग ये दो चीज़ें नेगेटिविटी खत्म कर देती है, इसलिए अपने दुश्मनों की बड़ाई करना चाहिए। अगर आप दुश्मनों को कोसेंगे तो कोसना आप तक लौट आएगा और आपको ही नुकसान पहुंचाएगा। इस दुनिया में सब चीज़ों एक एनर्जी है और आप एक एनर्जी मैग्नेट की तरह आप जैसी एनर्जी को ही मैग्नेट करते हो। आप सब जानते हैं ये यूनिवर्स किसी भी थॉट्स का नतीजा है और आपके थॉट्स की वजह से आप सिर्फ अपना ही नहीं बल्कि इस यूनिवर्स के डेस्टिनी डिसाइड करते हो, और इन सब बातों को क्वांटम मैकेनिक्स ने अप्रूव भी कर दिया है। हम सब एक दूसरे से कनेक्ट हैं, हम सब एक ही हैं, क्योंकि हम सब एक बड़े से यूनिवर्सल के माइंड का एक पार्ट हैं, एक हिस्सा हैं। जो भी आइडियाज भी इस यूनिवर्सल माइंड में अवेलेबल हैं वो सब आपके लिए भी अवेलेबल हैं और इसकी सप्लाई भी अनलिमिटेड है। अब आपको thesecret के बारे में पता चल गया है और इसका यूज करके आप अपनी लाइफ में चेंज करना शुरू कीजिए और इसकी शुरुआत करने का टाइम है अभी।
आप जो भी चूज करेंगे वो सही होगा। अब आपकी पावर आपके हाथ में है और आपके अंदर मौजूद पावर का जितना ज़्यादा यूज करेंगे आप उतना ही ज़्यादा पावर को अपनी ओर अट्रैक्ट करेंगे। तो दोस्तों, ये थी Rhonda Byrne की बुक thesecret के बारे में फुल एक्सप्लेनेशन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना और ये वीडियो को अपने दोस्तों फैमिली को ज़रूर शेयर करना। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ नई बुक एक्सप्लेनेशन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।